नमस्ते दोस्तों, स्वागत है Didi Ki Recipe में। आजकल गर्मियाँ इतनी बढ़ गई हैं कि बस किचन में जाते ही ऐसा लगता है कि कुछ बन जाए और फटाफट से सबको पसंद आ जाए। तो मैं लेके आई हूँ ऐसा नाश्ता जो झटपट से तैयार हो जाएगा और आप इसे दो से तीन दिन फ्रिज में आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। और आप जब भी सर्व करना हो या मेहमान आपके घर पे हो या छोटी मोटी किटी पार्टी हो तब भी आप इसे बनाइए, बहुत अच्छा लगेगा, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और ख़ास बात यह है कि घर की कुछ ही चीज़ों से ये बन के तैयार हो जाता है, टेस्ट इसका बहुत ही शानदार है। तो चलिए इस आसान सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमने ले लिया है कढ़ाई और डालेंगे इसमें दो चम्मच तेल। और तेल जैसे ही गर्म हो जाए तो हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच पचफोरन। तो पचफोरन डालने से क्या होता है ना, सभी फ्लेवर इसके अंदर आ जाते हैं और पचफोरन अच्छे से लाल हो जाए। मिर्ची, लहसुन, अदरक का जो इसे कुटा हुआ मैंने रखा था वो दो चम्मच ऐड कर दिया है। हल्का सा इन्हें धीमी आंच पे भुनना है। तो हम थोड़े से इसमें मसाले ऐड कर लेंगे। आधा चम्मच मैंने यहाँ पे हल्दी पाउडर, आधा चम्मच कोई भी गरम मसाला पाउडर और आँच धीमा ही रखना है। और यहाँ पे चार से पाँच मैंने उबले हुए आलू लिए हैं जिसे फोड़ के रख लिया है। जब हम सुबह खाना बनाते हैं ना तो तभी दाल के साथ इसे उबाल लेते हैं। और एक चम्मच इसमें जाएगा चाट मसाला। चाट मसाला ना हो तो आप यहाँ पे आमचूर पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे भी टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। तो ये जो हमारा मसाला है अच्छे से इसे मिक्स करना है। स्वाद अनुसार आप नमक डाल देना है इसके अंदर और अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। धीमी आंच पे इसे भुनना है, मसाले तभी हमारे अच्छे से भुन जाते हैं और बहुत अच्छे लगते हैं टेस्टी से। और थोड़ा सा यहाँ पे स्वाद को और बढ़ाने के लिए हम धनिया डाल देंगे इसके अंदर। और धनिया आपके पास ना हो तो भी चलेगा। और अच्छे से इसे मिक्स कर देना है और थोड़ा सा मसाला को चखना ज़रूर है कि नमक कैसा है। उसके बाद उसी कढ़ाई में हम थोड़ा सा और तेल डालेंगे और ऐड करेंगे इसमें दो कटोरी पानी। और पानी को थोड़ा सा गुनगुना होने देते हैं। तो हम इसमें एक चम्मच चिली फ्लेक्स डाल देंगे या कुटा हुआ लाल मिर्ची पाउडर। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा आमचूर पाउडर। और यहाँ पे मैंने आधी कटोरी धनिया ली है, इसे डाल देंगे। अब मैंने यहाँ पे एक कप सूजी लिया है, मैंने दो कटोरी पानी लिया था तो एक कप सूजी लिया है। और इसे धीमी आंच पे चलाते हुए मिक्स करना है ताकि इसमें कोई लम्स या गुठलियाँ ना बने। अच्छे से इसे मिक्स करते जाना है जब तक इसका पानी सूख ना जाए। आँच को हमें धीमा ही रखना है और कंटिन्यू इसे चलाते रहना, स्टर करना है और अच्छे से इसे मिक्स करते जाएंगे। और यहाँ पे मैंने स्वाद अनुसार नमक ले लिया है। तो इसमें मैदा वगैरह का हम इस्तेमाल नहीं कर रहे, तो ये नाश्ता हमारा बहुत हेल्दी होता है क्योंकि हम इसे सूजी से बना रहे हैं। तो सूजी का आए दिन हम उपमा, इडली बनाते रहते हैं क्योंकि ये बहुत हेल्दी होता है। तो उसी से हमने ये नाश्ता बनाया है और इसे अच्छे से धीमी आंच पे हम चलाते जाएंगे और ये तब तक इसे पकाएंगे जब तक इसका पानी अच्छे से सूख ना जाए। अब हाथों पे लेके इसे थोड़ा सा हम चेक करेंगे कि हाथ में ये चिपक रहा है कि नहीं। तो बिल्कुल इस तरह का ये हो गया है। तो इसे हम ठंडा कर लेंगे दूसरे बर्तन में और इसे हम गूँथेंगे। देखिए बिल्कुल इस तरह से गूँथेंगे जैसे आटे का डो होता है।
तो यहाँ पे दो से तीन मिनट के लिए इसे इस तरह से गूँथ लेंगे ना तो ये सॉफ्ट हो जाएगा, यानी कि चिकना हो जाएगा। अब हाथों पे इसका छोटे छोटे हम लोइयाँ बनाएँगे और हाथ की हथेली पे थोड़ा सा इस तरह से रिफाइंड ऑयल या घी कुछ भी हम लगा सकते हैं, जाकि ये हाथों में ये चिपके ना। और इसकी हम थोड़ी थोड़ी जैसे हम रोटी बनाते हैं उस तरह से हम इसकी लोई ले लेंगे और बीच में इस तरह से थाप लेंगे, थोड़ा सा गड्ढा कर लेंगे क्योंकि हमने जो आलू का मसाला बनाया है उसके, उससे इसके अंदर फिल करना है। तो यहाँ पे छोटा सा बॉल बना लिया है आलू के मसाले का और अच्छे से इसे फिल करते हुए हम इसकी जैसे भौरी लगाते हैं उस तरह से हम इसे अंदर पैक कर देंगे। तो ये हमारा सूजी का बॉल तैयार हो जाएगा। इस तरह से हमें गोल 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 इसे घुमाते जाएँगे ना तो ये बंद हो जाएगा। ये देख सकते हैं आप, पैक हो गया है। तो आप चाहो तो इसे गोल भी रख सकते हैं या तो चपटा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे थोड़ा चपटा कर दिया है इस तरह से। तो देखिए दोस्तों, ये नाश्ता हम स्टोर करके भी रख सकते हैं। यहाँ पर हमारे घर पे मेहमान आए हों या किटी पार्टी हो तो इस तरह से स्टोर करके बना करके रख दें। और जब हम इन्हें सर्व करना हो तो आप इसे डीप फ्राई या शैलो फ्राई कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे शैलो फ्राई कर रही हूँ क्योंकि बहुत ही कम तेल में तैयार हो जाता है नाश्ता। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे तवे पे मैंने एक एक इस नाश्ते को बिछा दिया है और आंच को मैंने यहाँ पे धीमा रखा है। धीमी आंच में हम इसे दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे ना, अच्छे से पक जाएगा। आंच को हमें धीमा ही रखना है, नहीं तो ये जल भी सकते हैं। तो इस तरह से एक एक लेयर क्रिस्पी हो गई है तो हम दूसरी लेयर पलट लेंगे अच्छे से। अब बढ़िया सा कलर आ गया, आप देख सकते हैं कितना मस्त लग रहा है ना। यहाँ तक आपने वीडियो देखा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे पहली बार तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो यहाँ पे देखिए दूसरी साइड से भी हमारा नाश्ता एकदम क्रिस्पी करारा हो गया है ना। तो अब हम इसे दूसरे प्लेट में निकाल लेते हैं। तो दोस्तों आज की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो आलू सूजी का ये हमारा नया नाश्ता बन के रेडी हो गया है। तो फटाफट से मेहमानों या बच्चों को सर्व करेंगे, चाय के साथ देंगे ना तो बहुत ही अच्छा लगेगा। घर की कुछ ही चीज़ों से देखा दोस्तों बन के तैयार हो गया है। तो आज की रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। कल फिर मिलेंगे।